नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हुमियोपेटिक क्लीनिक का एक छोटा सा क्लिप में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे इस पावन धर्ती पे जहाँ पे गंगा जी स्वेम विराजमा ने आपके स्वास्त की और आपके स्वास्त की बेहतरी की कामना करेंगे आप देख सकते हैं अपने पीछे विशाल परवत है सामने बरफ के पहाड है और यह अविरल गंगा जी बह रही है यहाँ गंगा जी का माइका है यहाँ पर छे महीने के लिए गंगा जी आती है रेष्ट के लिए और फिर जब मौसम खुलता है तो वापस उपर गंगोतरी चली जाती है वो आप देख सकते हैं गंगा जी का मंदिर है जहां पर गंगा जी छे महीना रहती है जब उपर बहुत बरफ जमीर होती है तो ऐसी अलौकिक जगहां मैं चाहूंगा इधर भी पैन करें हर तरफ पहार चारो तरफ पहार के बीच में हम लोग आए और इस समय बहुत सर्दी है और सर्दी के बीच उस बहुत सर्दी के बीच हम लोग जो है वहां मौजूद हैं यहां पर जैसा मैंने का इस पावन धर्ती से मैं आपके बीच नहीं हूँ क्लिनिक छोड़ के आपका समय कवचुरा के मैं यहां पर आया हुआ हूँ दोहजार किलोमीटर दूर लेकिन मैं आपकी बेतर स्वास्त की कामना करता हूँ इस पावन धर्ती पर कि आप सुखी रहें स्वस्त रहें आपका परिवार सुखी रहें स्वस्त रहें और गंगा जी की भाती जैसे गंगा जी का पानी कभी नहीं खतम होता ऐसे आपके जीवन में संसाधन कभी न खतम हो वो अभिर하ल दो Ninja Rei निरंतर भैथ रहएए जो जीवन की निरंतर्ता होती लिए Widow diese यानी इक इंपार्टम चीज हो ती है जिसके जीवन में इनिरंतर्ता है एक वॉब्लो बना हुऋआ इनर्जी का उसका जीवन सुख्में है और जिसके जीवन में निरंतरता नहीं है उसका जीवन सुख्में नहीं है तो मैं इस धर्टी पे निरंतरता की कामना आप से करता हूं आपके लिए अपने लिए सब के लिए बड़े बुजुर्गों के लिए अपने से छोटों के हमेशा डाक्टर उमंग खन्ना होमियोपेति क्लीनिक की एक आमना रही है एक बार फिर आप सब का धन्यवाद और सब को सादुवाद कर दो एक आमना रही है झाल झाल झाल